Airforce XY के लिए परीक्षा ऐप पर best online test series available है, तो जाके आप परचेज़ कर सकते हो। परचेज़ करते वक्त एक कोड का ऑप्शन आएगा, तो Indian Navy फोर्टी ये कोड आपको दिख रहा हो, यूज़ करना। इससे आपका जो भी प्राइस होगा उन टेस्ट सीरीज़ का, उसमें आपको फोर्टी परसेंट का डिस्काउंट मिल जाएगा। तो बेस्ट ऑनलाइन टेस्ट सीरीज़ है, जाके परचेज़ करिए। परीक्षा ऐप की लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन पे दे रहा हूँ और कोड भी मैं आपको डिस्क्रिप्शन पे दे दूंगा, तो जाओ और जल्दी से परचेज़ कर लो। तो hello guys, welcome back again. कैसे हो आप सब? I hope आप सभी बढ़िया होंगे। Airforce XY की पीएसएल आ चुकी है, जो कि थी इनटेक टू ट्वेंटी ट्वेंटी की जो पीएसएल है वो आ चुकी है। अगर आपने अभी तक पीएसएल नहीं देखी तो डिस्क्रिप्शन पे मैं आपको वीडियो की लिंक दे रहा हूँ, उस लिंक पे क्लिक करिए, सीधा वीडियो पे जाइए। उस वीडियो पे मैंने बताया कि पीएसएल लिस्ट कैसे डाउनलोड करें और कट ऑफ क्या रही एयरफोर्स एक्स की और एयरफोर्स वाई की पीएसएल के लिए कट ऑफ क्या रही है। कट ऑफ जानकर आप हैरान हो जाओगे। तो वो वीडियो अगर आपने नहीं देखी तो नीचे डिस्क्रिप्शन पे लिंक होगी, उस पर क्लिक करिए, सीधा जाइए और वो वीडियो देख लीजिए। अब जिन जिन लोगों का पीएसएल में नाम आ चुका है उन सभी को बहुत बहुत बधाइयाँ। लेकिन एक चीज़ आप याद रखना कि अगर आपका PSL list में नाम है तो इसका मतलब ये नहीं कि आप सेलेक्ट हो चुके हो, अभी भी आप बाहर होगी। आप में से बहुत सारे लोग बाहर हो जाएंगे जिनके किसी भी सेक्शन में अगर अनफिट लिखा है, एब्सेंट लिखा है या फिर CSV लिखा है, तो कहीं ना कहीं आप बाहर हो जाओगे। देखो, अगर आप एब्सेंट हो तो सिंपल सी बात है आप बाहर हो जाओगे, आप अनफिट हो तो भी आप बाहर हो जाओगे। लेकिन अगर आपके सेक्शन में फिट लिखा है, आप एब्सेंट भी नहीं हो और फिट लिखा है, और इसके बाद एक सेक्शन होगा राइट साइड में रिमार्क्स का, वहाँ पे अगर CSV लिखा है, राइट साइड में देखिए CSV लिखा है और आप फिट हो, तो कहीं ना कहीं अभी भी आपके पास चांस है कि आपका जो इनरोलमेंट है, इनरोलमेंट जो लिस्ट है उसमें आपका नाम आ सकता है। पीएसएल आई है, पीएसएल, पीएसएल के बाद आपकी एक इनरोलमेंट लिस्ट जारी करी जाएगी और इनरोलमेंट लिस्ट किस आधार पे बनेगी उसके बारे में हम किसी नेक्स्ट वीडियो में डिस्कस करेंगे कि आखिर किन किन पॉइंट्स को लेकर इनरोलमेंट लिस्ट बनती है, है ना। चलो अभी हम इस वीडियो में बात करेंगे CSV kya hai। बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ है CSV। अगर आप ये करा लेते हो तो अगर आप देखो यहाँ पे फिट दिखा रहा है, ये कैंडिडेट है अविनाश कुमार सिंह, और इनका सेक्शन में फिट दिख रहा है और राइट वाले सेक्शन में CSV लिखा है, तो इनका CSV कराना ज़रूरी है। अगर इन्होंने CSV करा लिया इनरोलमेंट्स पहले तो इनका इनरोलमेंट लिस्ट में नाम आ जाएगा और ये ज्वाइन कर सकते हैं इंडियन एयरफोर्स को। चलिए मैं आपको आ, वो दिखाता हूँ PSL list. ये रही PSL list air force Y group की, जिसकी कट ऑफ देख लीजिए थर्टी थ्री मार्क्स गई है। अब यहाँ पे मैं आपको दिखाता हूँ, चलिए थोड़ी वीडियो बड़ी हो सकती है लेकिन आप समझिए आपके इंपॉर्टेंट है आपके लिए, ठीक है। ये देखिए यहाँ पे CSV लिखा है, ठीक है, और ये कैंडिडेट एब्सेंट है। चलो आगे देखते हैं, मैं और दिखाता हूँ। ये देखिए, ये देख लीजिए, ये कैंडिडेट है सौरभ कुमार और ये अनफिट है और इनके यहाँ राइट में CSV भी लिखा है। तो ये CSV ना कराएं कोई दिक्कत नहीं, ये अनफिट है, ये तो वैसे भी बाहर हो जाएंगे। लेकिन मैं आपको एक कैंडिडेट का नाम और दिखाता हूँ।
हाँ ये कैंडिडेट देखिए क्या नाम है, शैलेश कुमार। शैलेश कुमार फिट है, यहाँ पे देख लीजिए डायरेक्ट यहाँ पे लिखा हुआ है ग्रीन कलर का फिट है ना, यहाँ पे देखिए फिट लिखा है, लेकिन राइट साइड में लिखा है C S V. C S V कराना इनका ज़रूरी है। तो अब आखिर सी एस वी होता क्या है पहले वो समझ लीजिए, और सी एस वी कैसे कराएंगे ताकि आपका इनरोलमेंट लिस्ट में नाम आ जाए, वो हम बाद में डिस्कस करेंगे। तो सबसे ऊपर चलते हैं और इंस्ट्रक्शन पढ़ते हैं। यहाँ पे लिखें इंस्ट्रक्शंस फॉर कैंडिडेट्स, तो ये इंस्ट्रक्शन में एक पॉइंट होगा, वो होगा point number nine. Point number nine यहाँ पे देखिए, ये रहा पॉइंट नंबर नाइन, और यहाँ पे क्या लिखा है, लिखा है candidature of candidates against whom C S V. C S V का मतलब होता है सर्टिफिकेट सब्जेक्ट टू वेरिफिकेशन, मतलब जो भी आपने सर्टिफिकेट है उनको आपको वेरीफि-, वेरीफाई करना है। देखो यहाँ पे क्या लिखा है, is annotated in the remarks, मतलब अगर रिमार्क्स वाले सेक्शन पे सी एस वी लिखा है तो क्या करना है उनको, they are to produce original certificates to, to the concerned को A S C by nine six twenty twenty, failing which the candidature is liable to be cancelled. समझो ये क्या लिखा है, यहाँ पे लिखा है कि जितने भी कैंडिडेट्स हैं अगर उनके राइट वाले रिमार्क्स वाले सेक्शन पे, यहाँ पे ये इस वाले सेक्शन पे अगर सी एस वी लिखा है तो उनको नौ जून से पहले, हर हाल में नौ जून को आपकी इनरोलमेंट आने वाली है, तो नौ जून से पहले हर हाल में उनको अपने ओरिजिनल जो सर्टिफिकेट हैं वो आपको ए एस सी पर, एयरमैन सिलेक्शन सेंटर पर जाके वेरीफाई करवाने पड़ेंगे, वो डॉक्यूमेंट्स लेके आपको जाना पड़ेगा। आपने जिस भी सेंटर पे आपने एग्ज़ाम दिया है, ज़रूरी नहीं कि आप वहीं पर जाओ, है ना। देखो जिस कैंडिडेट ने जिस भी सेंटर पे एग्ज़ाम दिया है वहाँ पे देखिए ये लिखा हुआ है किस सेंटर पे किसने एग्ज़ाम दिया है, तो ज़रूरी नहीं है कि आप उसी सेंटर पे जाओ, आपके नियर बाई जो भी सेंटर है, अ, इंडियन एयरफोर्स का, वहाँ पर जाके आप अपने डॉक्यूमेंट वेरीफाई करवाइए, तभी जाके आपका इनरोलमेंट लिस्ट में नाम आएगा, अदरवाइज़ आपका जो कैंडिडेचर है वो कैंसिल कर दिया जाएगा, आप सिंपल सी बात है वैकेंसी से बाहर हो जाओगे। तो बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ थी ये, अ, जो थी सी एस वी। तो I hope आपको समझ आ गया होगा कि सी एस वी क्या है और सी एस वी कैसे करवाना है। तो जितने भी कैंडिडेट्स के राइट वाले रिमार्क्स पे लिखा है सी एस वी, लेकिन अगर आप एब्सेंट हो, आप अनफिट हो तो आप सी एस वी के लिए नहीं जाइएगा, लेकिन अगर आप फिट हो, अगर आप फिट हो तो आप सी एस वी के लिए ज़रूर जाइए, आपका इनरोलमेंट लिस्ट में नाम ज़रूर आ जाएगा। ध्यान रखना है कैसे जाना आपको ये मुझे नहीं पता है क्योंकि लॉकडाउन चल रहा है, अगर आप ट्राई करोगे तो डेफिनेटली आप पहुंच जाओगे, लेकिन कैसे जाना ये मुझे नहीं पता, आपको जाना है तो 9 तारीख से पहले, 9 जून को आपकी इनरोलमेंट लिस्ट आने वाली है, तो 9 जून से पहले आपको हर हाल में एएससी पे जाना है। आपके नियर बाई जो भी एयरमैन सिलेक्शन सेंटर है वहाँ पर जाके अपने डॉक्यूमेंट्स वेरीफाई करिए। अगर डॉक्यूमेंट्स नहीं है, कोई प्रॉब्लम है, तो सिंपल सी बात है आपका जो कैंडिडेचर है वो कैंसल्ड कर दिया जाएगा, आप इस वैकेंसी से बाहर हो जाओगे। तो ये थी वीडियो, और कैसी लगी वीडियो कमेंट करके मुझे ज़रूर बताइएगा। अभी भी अगर आप CSV से रिलेटेड आपके मन में कोई भी डाउट हो तो कमेंट बॉक्स में लिखिएगा, मैं ज़रूर पढ़ूंगा। और इस PSL से रिलेटेड अगर आपको कोई और दिक्कत है या कुछ चीज़ें हैं जो आपको समझ नहीं आ रही तो कमेंट बॉक्स में लिखिएगा, मैं नेक्स्ट वीडियो ज़रूर बना दूंगा। I hope आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी है तो इस वीडियो को लाइक कर देना, चैनल पर अगर आप न्यू हो तो चैनल सब्सक्राइब कर लेना और शेयर कर देना, तो बहुत ज़्यादा हेल्प हो जाएगी। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, टेक केयर, बाय गाइस।